हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इस चैनल पर जिसका नाम है इंग्लिश एडवांटेज। दोस्तों, इस वीडियो में मैंने vocabulary पार्ट टू लिया है। पार्ट टू का ट्यूटोरियल मैं ऑलरेडी बना चुका हूं और काफ़ी उसके पॉजिटिव कमेंट्स आए हैं मेरे पास, तो स्टूडेंट्स की डिमांड पर ये vocabulary पार्ट टू मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। और इसमें मैंने सारे IMPORTANT WORDS, synonyms, antonyms उनके एग्जाम्पल सेंटेंस के साथ दिए हैं इसमें। और इसमें एक चीज़ और एक्स्ट्रा मैंने जोड़ी है, इसमें पिक्चर्स के साथ मैं उसको लिंक करके बताऊंगा उस वर्ड को, ताकि वो वर्ड आपको हमेशा के लिए याद रहे। और ये हाई फ्रिक्वेंसी वर्ड है, बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है सभी एग्जाम के लिए, पर्टिकुलरली SBI bank PO के लिए है और ssc के लिए। वैसे तो सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है ये, NDA CDS के लिए भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन SBI PO और clerk एग्जाम के लिए ये वर्ड्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं ये वर्ड्स। देखिए फर्स्ट वर्ड देखिए, high frequency word number one, parochial. Parochial, देखिए ये वर्ड पैरोकियल। पैरोकियल बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, कई एग्जाम्स में आ चुका है ये। पैरोकियल का मतलब है जो अपने कुकून एक होता है, कुकून के अंदर जैसे एक इंसेक्ट होता है वो कुकून के अंदर रहता है, उसी के बारे में उसको सब कुछ पता रहता है, बाहर की दुनिया के बारे में कुछ नहीं पता रहता, तो उसको हम बोलते हैं पैरोकियल। तो parochial simply means narrow minded, close minded. अब देखिए इंसुलर एक वर्ड है, इंसुलर मतलब जैसे वायर के ऊपर हम इंसुलेशन लगा देते हैं तो उसके अंदर कोई चीज़ नहीं जाती, कोई करंट नहीं जाता उसमें। तो इसी तरह से इंसुलर मतलब नैरो माइंडेड। प्रोविंशियल मतलब स्पेसिफिक टू प्रोविंस। प्रोविंस का मतलब होता है स्टेट, अपने स्टेट के ही बारे में वो जानता है, अपने स्टेट के ही वैल्यूज को फॉलो करता है, ब्रॉड माइंडेड नहीं है वो, इसलिए उसको हम बोलेंगे प्रोविंशियल। नेक्स्ट देखिए हाइड बाउंड, जो छुपा हुआ रहता है, ठीक है, इसी से मिलते जुलते कितने सारे वर्ड मैंने दिए हैं। कन्वेंशनल एक वर्ड है। ब्लिंकर्ड, ब्लिंकर्ड का मतलब होता है जैसे जो जो तांगा होता है वो घोड़े के दोनों तरफ जो लगे रहते हैं, केवल सामने सामने वो देख पाता है, सभी जगह नहीं देख पाता, उसको हम बोलते हैं ब्लिंकर। तो इसलिए ब्लिंकर्ड मतलब नैरो माइंडेड। मायोपिक तो बहुत सिंपल सा वर्ड है, मायोपिक, और ये उसका आई आईज में होता है, दूरदृष्टि और निकट दृष्टि, जो पास का ही देख पाता है उसको हम बोलते हैं मायोपिक। और कंजर्वेटिव मतलब ट्रेडिशनल, ठीक है। कितने सारे वर्ड हैं देखिए, restricted to a small area और scope, scope, narrow, limited, provincial, a parochial outlook, ये मैंने एग्जाम्पल दिए हैं। और जो नैरो माइंडेड नहीं है वो कैसा होगा, ब्रॉड माइंडेड होगा, तो इसका एंटोनिम हो जाएगा आपका ब्रॉड माइंडेड। अब देखिए एग्जाम्पल सेंटेंस, ये एग्जाम्पल सेंटेंस मैंने दिया हुआ है यहाँ पर। Although it is, it, it is just a local newspaper, it some, somehow manages not to be too parochial in its outlook. तो पैरोकियल का सिंपल सा मतलब है नैरो माइंडेड। यहाँ पर मैंने देखिए पिक्चर्स दी हुई हैं, इसमें लिखा हुआ है, पिक्चर्स को देखिए, see no reason, see no, speak no reason, hear no reason. Parochial means, यहाँ पर डेफिनेशन भी दी हुई है इसकी, ये डेफिनेशन भी दी हुई है। Parochial means being narrow minded and limited in one's thinking and approach. तो इस तरह से ये पेरोकियल का मतलब है, बहुत IMPORTANT WORD है, कई एग्जाम्स में आ चुका है, आरसी में और सेंटेंस करेक्शंस वगैरह में, CLOZE TEST में ये बहुत बार पूछा गया है। तो बहुत ही IMPORTANT WORD है और पेरोकियल वर्ड का मतलब आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वर्ड देखिए, हाई फ्रिक्वेंसी वर्ड सेकंड है डीबंक। डीबंक का मतलब है किसी भी मिथ को या किसी भी स्टोरी को, किसी भी ट्रेडिशन को जिसके बारे में लोग सोचते हैं कि ऐसा सच है लेकिन वो सच नहीं होता, तो उसकी सच्चाई को खोल देना यानी एक्सपोज कर देना। तो डीबंक का मतलब है एक्सपोज कर देना, ठीक है। डी फ्लैट, डी फ्लैट देखिए यहाँ पर भी ये डी वर्ड आएगा, उसका मतलब है कि निगेटिव हो रहा है कुछ ना कुछ। तो एक होता है डी फ्लैट और एक होता है इनफ्लेट। इनफ्लेट मतलब किसी गुब्बारे में या टायर में हवा भर के उसको फुलाना, और डी फ्लैट मतलब उसको हवा निकालना उसकी। तो डी फ्लैट कर दिया मतलब किसी चीज को एक्सपोज कर दिया। शो अप, डी मिस्टिफाई मतलब जो रहस्य था उसको हटा दिया, डी मिस्टिफाई। ले बेयर, किसी चीज के ऊपर कपड़ा पड़ा हुआ है तो उस कपड़े को हटा दिया, ले बेयर, डिस्क्रेडिट, ये सारे सिनोनिम है। और एंटोनिम देखिए, एंटोनिम मतलब वो कंफर्म कर दिया उस चीज को कि ये चीज सही है, ये चीज गलत नहीं है, ये चीज सही है। एग्जाम्पल सेंटेंस देखिए इनके, डी बंक के एग्जाम्पल सेंटेंस मैंने यहाँ पर दिए हैं। She debunks all the usual rubbish about acting. Acting के बारे में जो रहस्य है, लोग सोचते हैं एक्टिंग करना बहुत कठिन है, एक्टिंग करना हर कोई एक्टर नहीं बन सकता, तो उसके बारे में उसने सारा पर्दा खोल दिया, सारा रहस्य खोल दिया, एक्सपोज कर दिया उसको। सेकेंड एक्सम देखिए, the writer's main aim was to debunk the myth that had grown up around the actor. Myth मतलब कोई पुराना, कोई पौराणिक कथा है, कोई पुराना विश्वास है, उसको हम बोलते हैं मिथ। तो मिथ को तोड़ने को हम बोलेंगे डीबंक। बहुत IMPORTANT WORD है ये। नेक्स्ट हाई फ्रिक्वेंसी वर्ड थ्री देखिए, पेंडेमिक। देखिए यहां पर भी ये पेन वर्ड आएगा, उसका मतलब होगा सब जगह। जैसे हम बोलते हैं पैन इंडिया मतलब पूरे इंडिया में, पैन अमेरिकन मतलब पूरे अमेरिका में। तो पेंडेमिक और इंडेमिक का मतलब तो डिजीज होता है, तो जो सब जगह फैल रही है डिजीज के लिए नॉर्मली यूज होता है, उसको हम बोलते हैं पेंडेमिक, यानी वाइड स्प्रेड, ग्लोबल, प्रीवेलेंट मतलब जो सब जगह फैला हुआ है, परवेसिव का मतलब भी वही है, सब जगह फैला हुआ है। एक वर्ड और है आजकल बहुत इंपॉर्टेंट है ये, राइफ। राइफ का मतलब भी है प्रीवेलेंट। एपिडेमिक और एंडेमिक ये भी आ, मिलते जुलते वर्ड हैं। और रैम्पेंट, रैम्पेंट ये नॉर्मली करप्शन और इस तरह की बुराइयों के लिए यूज होता है जो सब जगह फैली हुई है, रैम्पेंट। मैंने एक लास्ट वीडियो में भी इसका मतलब बताया था कि रैम्पेंट का मतलब होता है वाइड स्प्रेड या सब जगह फैला हुआ। और जो सब जगह नहीं फैला हुआ वो कहाँ है, वो क्या है, वो लिमिटेड है या कन्फाइंड है या रिस्ट्रेंड है। तो ये इसके होंगे एंटोनिम। देखिए एग्जाम्पल सेंटेंस देखिए इसके, The process by which a novel influenza virus moves from the first few infections in human through to a pandemic stage. तो ये है इसका पेंडेमिक। पेंडेमिक का मतलब है ग्लोबल, जो सब जगह फैला हुआ है। देखिए यहाँ मैंने ये बताया हुआ है, इसमें आ, ये डायग्राम दिया हुआ है। डायग्राम में देखिए कोई चीज़ पूरी इंटरनेशनल बाउंड्रीज को तोड़ के सब जगह इंटरनेशनली फैल गई है, तो इसलिए पेंडेमिक का आ, मतलब है कि सभी जगह फैल जाना। चलिए नेक्स्ट वर्ड देखते हैं, हाई फ्रिक्वेंसी वर्ड फोर देखिए, डिस्पैरेज। देखिए डिस वर्ड आ गया इसमें, तो डिस का तो मतलब ही होता है नेगेटिव, लाइक डिसकंटिन्यू या डिसएडवांटेज या डिसक्वालीफाई, नेगेटिव वर्ड है ये। डिस जहां पर आ गया उसका मतलब है कि नेगेटिव वर्ड है। डिस्पैरेज, पैरेज को आप जोड़, पैर को आप जोड़ सकते हैं टांग से, यानी टांग खींचना किसी की। तो डिस्पैरेज का सिंपल सा मतलब है किसी को नीचा दिखाना, किसी की हंसी उड़ाना, उसको हम बोलेंगे डिस्पैरेज। बिल्ली फाई, उसको बिल्ली जैसा बना देना, बिल्ली फाई मतलब वो जैसे उसकी हंसी उड़ाना ताकि उसको थोड़ा सा एम्बेरेसिंग फील हो, उसको हम बोलेंगे बिल्ली फाई। रिडिक्यूल, हंसी उड़ाना। बी लिटिल, उसको नीचा दिखाना या छोटा उसको महसूस कराना। अब देखिए इसमें मैंने जानबूझ के कुछ वर्ड फ्रेजल वर्ब्स भी लिए हैं क्योंकि ये बहुत ही IMPORTANT WORDS हैं और एग्जाम में आरसी वगैरह में आते रहते हैं। लाफ के साथ हमेशा एट आएगा, हमेशा ध्यान रखिए, ये CLOZE TEST में भी काम में आएगा। स्नियर एट, स्नियर का मतलब होता है खिल्ली उड़ाना, लाफ का मतलब हंसना किसी के ऊपर। मॉक, मॉक का नाउन फॉर्म हो जाएगा मॉकरी या मॉक, इसके बाद भी एट आएगा यहाँ पर। डेराइड, डेराइड का मतलब भी हंसी उड़ाना। डेराइड का सिंपल सा क्या मतलब, कैसे जोड़ेंगे इसको, कैसे लिंक करेंगे, राइट, राइट से किसी को नीचे कर देना, डी राइट, जैसे डी रेल होता है, ठीक है, राइट से नीचे गिरा देना मतलब उसकी हंसी उड़ाना। स्कॉल्ड, स्कॉल्ड का मतलब भी वही है। और एंटोनिम का मतलब क्या है इसका, प्रेज, यानी जिसको हम, जिसकी हम हंसी नहीं उड़ा रहे उसकी हम, उसकी हम तारीफ करेंगे, प्रेज करेंगे। देखिए एग्जाम्पल सेंटेंस दिया हुआ है यहाँ पर, there are people who want to disparage, who want to disparage मतलब criticise, who want to disparage this excellent approach. तो ये वर्ड बहुत IMPORTANT WORD है। डिस्पैरेज का मतलब हंसी उड़ाना, किसी को नीचा दिखाना या किसी को, किसी की इंसल्ट करना। देखिए यहाँ पर ये डायग्राम दिया हुआ क्लियरली शो कर रहा है कि किस तरह से कुछ लोग उसकी, किसी की हंसी उड़ा रहे हैं, उसको डिस्पैरेज कर रहे हैं, किसी भी थॉट को, किसी भी व्यक्ति को, उसको हम बोलते हैं डिस्पैरेज। चलिए नेक्स्ट वर्ड देखते हैं, बोसीफेरस। देखिए बोसीफेरस में बो जो वर्ड है इसको सिंपल सा आप वॉल्यूम से जोड़ लीजिए। बोसीफेरस का जो बीओ है सिंपल सा इसको वॉल्यूम से जोड़ लीजिए, जिसका वॉल्यूम ज़्यादा है उसको हम बोलेंगे बोसीफेरस। बहुत ज़्यादा वोकल है, बहुत ज़्यादा लाउड है, रॉकस है, नॉइजी है, ठीक है। बॉइस्टरस, ये बॉइस्टरस जो होता है बॉय, इसको बॉय से जोड़िए, ये स्कूल के जो बॉयज़ होते हैं उसके लिए इस्तेमाल होता है। बहुत ज़्यादा नॉइजी है, क्लास में ऊधम मचाते हैं, शोर करते हैं, उसके लिए बॉइस्टरस बहुत इस्तेमाल होता है। वेहीमेंट, ये भी बहुत IMPORTANT WORD है। देखिए क्लैमरस जो है वो क्लैमर से बना है। क्लैमर का मतलब होता है शोरगुल, क्लैमर, क्लैमरस।
ठीक है, तो क्लैमरस का मतलब होता है बहुत, यहाँ पर बहुत ज़्यादा नॉइज है। रेंटिंग, ये दो वर्ड भी आजकल बहुत इंपॉर्टेंट है, स्ट्राइडेंट और ऑब्स्ट्रीपेरस। ऑब्स्ट्रीपेरस मतलब जो अपने नॉइज से ऑब्स्ट्रक्ट कर देता है, किसी भी चीज़ को रोक देता है या ऑब्स्ट्रक्ट कर देता है, तो ऑब्स्ट्रीपेरस मतलब नॉइजी। स्ट्राइडेंट, क्लेमेंट, ये क्लैमर से बना हुआ है, क्लेमेंट, क्लैमर मतलब शोरगुल, और वॉल्यूबल मतलब जिसका वॉल्यूम ज़्यादा है। तो सारे वर्ड देखिए कितने सारे वर्ड हैं इसमें। इस पूरे ट्यूटोरियल में करीब 250 मोस्ट IMPORTANT WORDS हैं, हाई फ्रिक्वेंसी वर्ड मैंने लिए हैं। तो पूरे वीडियो को इसको आखिरी तक ध्यान से देखिए और सारे बहुत ही IMPORTANT WORDS हैं और ये आ, सभी जगह काम में आएंगे आपके, CLOZE TEST में, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में, Sentence Improvement में, वहाँ तक सब जगह काम में आएंगे। देखिए लो या साइलेंट या क्वाइट, क्वाइट मतलब शांत, ये इसके हो जाएंगे एंटोनिम। देखिए इसका एग्जाम्पल सेंटेंस देखिए, She just as vociferous about children's increasing level of obesity and the abyss like divide between the rich and poor. बच्चों में जो मोटापा बढ़ता जा रहा है उसके बारे में वो काफ़ी वोसीफेरस है, काफ़ी वोकल है। तो इसका ये इस सेंटेंस का मतलब है। Next sentence number, high frequency word number 6 देखते हैं। देखिए ये तीन IMPORTANT WORDS मैंने लिए हैं, सेल्वेज है, सेवेज है और सबोटेज है। इसको हम याद कैसे रखेंगे? देखिए सेल्वेज के अंदर इस एल को याद रखिए। इस एल का मतलब क्या है? एल मीन्स लव, जिसको हम प्यार करते हैं, और जिसको हम प्यार करते हैं वो अगर किसी मुसीबत में आ जाए तो हम डेफिनेटली उसको बचाएंगे। तो सेल्वेज का मतलब हुआ प्रोटेक्ट, ठीक है, protect, save, rescue, retrieve. Retrieve का मतलब होता है स्टोर कर लेना। रिट्रीव जो वर्ड है ये कंप्यूटर में बहुत यूज होता है, किसी कोई डाटा खो गया है कहीं पर तो उसको रिट्रीव करना, वापस निकालना। रिक्लेम, रिकूप, रीस्टोर, और एक ये थोड़ा सा डिफिकल्ट वर्ड है ग्लीन, इसको भी याद कर लीजिए आप लोग। और एंटोनिम क्या होंगे इसके? अबेंडन। अबेंडन मतलब उसको जैसा था उस स्थिति में छोड़ दिया, उसको बचाया नहीं मतलब छोड़ दिया, या इंडेंजर खतरे में डाल दिया, या हार्म उसको नुकसान पहुंचाया। तो ये आपके हो जाएंगे इसके एंटोनिम। अब देखते हैं एग्जाम्पल सेंटेंस। एग्जाम्पल सेंटेंस देखिए, the ship was beyond salvage, मतलब शिप को बचाया नहीं जा सकता था, उसकी सुरक्षा नहीं की जा सकती थी। दूसरा देखिए, the day has arrived for salvage experts to attempt to refloat the bulk carrier Pasha Bulker from a sandbar at Newcastle Nobody's Beach. ठीक है, तो सेल्वेज का मतलब है, ये नॉर्मली शिप्स के लिए बहुत यूज होता है, उसको प्रोटेक्ट करना, बचाना, रेस्क्यू करना, रिट्रीव करना, रिक्लेम करना, ये है इसके synonyms. और एंटोनिम होगा अबेंडन, मतलब वैसा का वैसा छोड़ देना या इंडेंजर, खतरे में डाल देना।
देखिए नेक्स्ट वर्ड है हाई फ्रिक्वेंसी वर्ड सेवन। देखिए सेबोटेज। सेबोटेज में जो बी है, ये जो बी है, ये जो बी है, इसको आप बर्बाद से जोड़ लीजिए। बी मतलब बर्बाद, बी मतलब बर्बाद। तो सेबोटेज का मतलब है डिस्ट्रॉय कर देना, बर्बाद कर देना, हार्म कर देना, डिसरप्ट मतलब रोक देना। अब देखिए ये भी बहुत IMPORTANT WORD है, इनकैपेसिटेट। इनकैपेसिटेट को आप जोड़िए कैपेसिटी से। कैपेसिटी का मतलब क्या होता है? क्षमता। तो जब किसी की क्षमता को कम कर देना यानी उसको बर्बाद कर देना। इनकैपेसिटेट मतलब किसी की क्षमता को कम कर देना यानी उसको वीक कर देना। इनफीबल भी एक वर्ड है, इनफीबल भी बोलते हैं इसको। इम्पेयर का तो सिंपल सा मतलब है कि अगर आप किसी का पेयर तोड़ देंगे तो वो वीक तो वैसे ही हो जाएगा। तो इम्पेयर्ड, इम्पेयर्ड ये हैंडीकैप्ड लोगों के लिए इस्तेमाल होता है। इम्पेयर्ड, फिजिकली इम्पेयर्ड या फिजिकली हैंडीकैप्ड। वेंडलाइज, वेंडलाइज ये न्यूज़ में बहुत बहुत यूज होता है वेंडलाइज। इंग्लिश न्यूज़ अगर आप देखते हैं तो ये वर्ड आपको मिलेगा वेंडलाइज, डिस्ट्रॉय कर देना, बहुत IMPORTANT WORD है वेंडलाइज। सबवर्ट, सबवर्ट और वेंडलाइज, देखिए सबवर्ट, वेंडलाइज में भी वी है और सबवर्ट में भी वी है। तो इन दोनों को इस तरह से आप लिंक कर सकते हैं कि वेंडलाइज और सबवर्ट दोनों का ही मतलब है डिस्ट्रॉय। एंटोनिम देखिए, अगर आप किसी को वीक नहीं कर रहे हैं तो क्या कर रहे हैं, उसकी हेल्प कर रहे हैं, एड कर रहे हैं, अलाउ कर रहे हैं, असिस्ट कर रहे हैं, इनकरेज कर रहे हैं। एक ये भी वर्ड है abet, abet, help, strengthen, support. तो ये सारे वर्ड इसके हैं antonyms, ठीक है, सेबोटेज के। देखिए सेबोटेज वर्ड कैसे यूज होता है। How do I get to eat ice cream and not sabotage my weight loss success? There are a number of ways in which we sabotage our progress. बहुत सारे तरीके हैं जिनसे हम अपनी प्रोग्रेस को रोक लेते हैं, डिस्ट्रॉय कर देते हैं। Many people sabotage their own success by not following their dreams. कितना सही तरीके से देखिए इसको यूज किया है। तो एग्जाम्पल सेंटेंस मैंने ये बताए हैं और ये देखिए यहाँ पर पिक्चर दी हुई है, ये पिक्चर दी हुई है जिसमें सेबोटेज एक मूवी का भी नाम है। ये सेबोटेज कर रहे हैं कि इसको स्पॉइल कर रहे हैं, ये सेबोटेज बम लगा दिया, सेबोटेज कर रहे हैं। तो ये मूवीज़ भी हैं सेबोटेज। तो चलिए आप नेक्स्ट वर्ड देखते हैं, हाई फ्रिक्वेंसी वर्ड एट देखते हैं, सेवेज। देखिए एक मैंने बताया था सेल्वेज, एक बताया था सेबोटेज या सेबोटाज, और इसको हम बोलेंगे सेवेज। सेवेज में देखिए आखिरी वर्ड क्या है, आखिरी वर्ड है जा, और जा का मतलब हुआ, जा को आप जोड़ सकते हैं जंगली से, तो सेवेज का मतलब होता है जंगली। और जंगली के लिए क्या वर्ड है, वायलेंट है, फियर्स है, बहुत ज़्यादा खतरनाक, अनकंट्रोलेबल है, क्रूअल है, ठीक है। ब्रूट भी इसी के लिए इस्तेमाल होता है, ब्रूट अनकाइंड है जो, बीस्ट मतलब जो जानवर जैसा है, मॉन्स्टर जो राक्षस जैसा है, बारबेरियन जो बहुत पुराने ज़माने का है, प्रिमिटिव है, राक्षस जैसा है, उग्रर डेमोन तो राक्षस को ही बोलते हैं। सैडिस्ट जो दूसरों को दुखी कर देता है उसको बोलते हैं सैडिस्ट, ठीक है। प्रिमिटिव बहुत पुराना जमाने का है। अनसिविलाइज्ड जो डिसेंट नहीं है। बारबेरियन असभ्य को बोलते हैं। इसके लिए ये वर्ड और हैं, अभी नए वर्ड आए हैं ये, हीथन और कैनिबल। कैनिबल ये एनिमल्स के लिए इस्तेमाल होता है, जो जानवरों को खाता है, जानवरों का जो फ्लैश खाता है उसको हम बोलते हैं कैनिबल। अब ब्रूटल और विशियस पर्सन, दुर्गुणी पर्सन, उसको हम बोलेंगे। कितने सारे वर्ड हैं देखिए, फियर्स है, अनकंट्रोल्ड है, क्रूअल है, ब्रूट है, प्रिमिटिव है, अनसिविलाइज्ड है, बारबेरियन है। और एंटोनिम क्या होगा इसका? एंटोनिम होगा आपका cultured, refined, gentle, mild, benign. Benign भी बहुत अच्छा वर्ड है, बिनाइन। प्रिमिटिव का उल्टा होगा सेकेंडरी, टेंडर्ड मतलब जो बहुत माइल्ड है, पीसफुल, ये सारे होंगे इसके एंटोनिम। अब देखिए इसके एग्जाम्पल देखिए, Sheila had expected mud huts and savages, कहां पर? In the forest. The mother of one of the victims has described his assailant as savages. मतलब आ, किसी बच्चे को मार दिया है तो उसकी मदर जो उनको जो डिस्क्राइब कर रही है, जो आक्रमण जिन्होंने किया है उनको जंगली बता रही है। देखिए यहाँ पर ये फोटो दिए हुए हैं, यहाँ पर ये पिक्चर दिए हुए हैं, इस आदमी का फोटो देखिए, ये है एक्चुअली सैवेज, सैवेज का फोटो है ये, सैवेज यहाँ पर लिखा हुआ है। तो इस तरह से आपको ये वर्ड एकदम अच्छी तरह से याद हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड देखिए, हाई फ्रिक्वेंसी वर्ड नाइन, अंडरमाइन। अंडरमाइन में देखिए दो वर्ड हैं, एक तो अंडर, अंडर मतलब नीचे और माइन मतलब खान। अब आप कल्पना कीजिए कि आपका जो घर है, आपके मकान के नीचे कोई किसी ने एक खान खोद दी है। अगर नीचे आपके खान खोद दी जाए तो मकान कैसा होगा, वो मजबूत होगा या कमजोर होगा? डेफिनेटली कमजोर होगा। तो अंडरमाइन का मतलब होता है वीकन, यानी किसी को कमजोर कर देना। बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है अंडरमाइन, यानी कमजोर कर देना। अंडरकट, अब देखिए ई मैस्कुलेट, मैस्कुलाइन जेंडर आपने पढ़े होंगे, मैस्कुलाइन और फेमिनिन जेंडर। तो मैस्कुलाइन का मतलब क्या है? मैस्कुलाइन हम बोलते हैं आदमी को और फेमिनिन बोलते हैं औरत को। तो मैस्कुलाइन, ई मैस्कुलेट मतलब उसकी पावर को कम कर देना, ई मैस्कुलेट कर दिया, मैस्कुलेशन हटा दिया उसमें से, ई मैस्कुलेट यानी वीक कर दिया, वीकन। एम्पेयर हैंडीकैप्ड के लिए इस्तेमाल होता है, अभी बताया था। डीस्टेबलाइज यानी वीक कर दिया उसको। डेंट, गाड़ियों में जैसे डेंट पड़ जाता है, वीक हो जाती हैं गाड़ियां। क्रिपल, किसी के हाथ पैर वगैरह सही तरह से काम नहीं करते उसको हम बोलते हैं क्रिपल, ठीक है। अब इसमें देखिए कुछ मैंने फ्रेजल वर्ब भी मैंने बताया थे, इडियोमेटिक एक्सप्रेशन में ले रहा हूं इसमें कुछ। Chip away at, chip away at मतलब उसको कमजोर कर दिया। टॉर्पीडो तो ये तो एक तूफान का नाम है, और ये भी बहुत वर्ड बहुत इस्तेमाल होता है, डेबिलिटी या डेबिलिटेट मतलब वीक कर देना। डेबिलिटी का मतलब होता है कमजोरी, वीकनेस। डेबिलिटी का मतलब है वीकनेस, तो डेबिलिटेट कर देना मतलब ये वर्ब फॉर्म हो गई उसकी।
और एंटोनिम क्या होगा? स्ट्रेंथन या एड, सहायता करना या सपोर्ट करना, ये होगा इसके आपके एंटोनिम। एग्जाम्पल सेंटेंस देखिए अब इसमें, ये है example sentence, the results could undermine the legal basis for abortion in jurisdiction including Victoria. ये इसका example sentence. Some people like anti social elements and terrorist try to undermine the democracy of India for selfish interest. ये बात सही है कि टेररिस्ट जो होते हैं, एंटी सोशल एलिमेंट्स होते हैं, वो अपने सेल्फिश इंटरेस्ट के लोगों को मारते हैं और डेमोक्रेसी जो है उसको अंडरमाइन करते हैं, यानी कमज़ोर करते हैं। देखिए यहाँ पर ये फोटो दिए हुए, ये व्यक्ति एक जा रहा है, रस्सी पर जा रहा है कोट पैंट पहन के, और इसके यहाँ पर देखिए रस्सी काट दी जा रही है, मतलब उसको कमज़ोर किया जा रहा है। वो आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है लेकिन उसको आगे नहीं बढ़ने दे रहे हैं, उसको अंडरमाइन कर रहे हैं उसकी प्रोग्रेस को। बहुत सूटेबल फोटो है ये। और I would never do anything to undermine undermine my husband's point of view. मैं अपने हस्बैंड के पॉइंट ऑफ व्यू को कभी अंडरमाइन नहीं करूंगी, कभी कमज़ोर नहीं करूंगी। तो ये है अंडरमाइन का मतलब। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं, contrite. Very very important word, बहुत bank exams में कई बार आ चुका है, कॉन्ट्राइट। देखिए किसी के किसी को सपोज अगर कॉन्ट्रैक्ट की तलाश है, कॉन्ट्रैक्ट जैसे ठेका जो होता है, और उसको कॉन्ट्रैक्ट नहीं मिल पाया तो वो कैसा फील करेगा? वो पश्चाताप होगा उसको कि मुझे कॉन्ट्रैक्ट क्यों नहीं मिल पाया। तो इसलिए कॉन्ट्राइट का मतलब हुआ रिमोर्सफुल, यानी जिसको अपनी गलती पे पश्चाताप हो रहा है। कॉन्ट्राइट मतलब जिसको कॉन्ट्रैक्ट नहीं मिल पाया, इसको इस तरह से याद रखिए आप, लिंक करके मैं बता रहा हूं आपको। कॉन्ट्राइट और रिमोर्स का तो मतलब ही होता है दुख हो रहा है या पश्चाताप होता है, तो रिमोर्सफुल हो जाएगा उसका सिनोनिम। रिपेंट, रिपेंटेंट मतलब जिसको रिपेंट हो रहा है, जिसको पश्चाताप हो रहा है। रिग्रेट यानी जिसको दुख हो रहा है। सॉरी वो ही है। पेनिटेंट, पीनेंस एक वर्ड होता है, उससे ये वर्ड बना है, पीनेंस से पेनिटेंट। एपोलोजेटिक, इसको लग, एपोलोजेटिक इसको लग रहा है कि कुछ उसने गलती कर दी है। एट्रीशनल, ये थोड़े से कठिन वर्ड है, एट्रीशनल, चेस्टेंट और कम। चेस्टेंट को आप ऐसे याद रख सकते हैं, चेस्ट का मतलब होता है छाती, उसकी छाती में कोई चीज़, किसी चीज़ का दुख है उसको, मतलब अंदर से उसको दुख हो रहा है, उसके दिल में कोई एक दुख है, एक पीड़ा है कि वो काम नहीं कर पाया। तो चेस्टेंट का मतलब भी है कॉन्ट्राइट, यानी दुखी है अंदर से, पश्चाताप कर रहा है वो। और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, कम पंक, कम पंक्सस, कम पंक्सस, कम पंक्सन्स, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसका भी मतलब है आपका रिपेंटफुल, ठीक है। एंटोनिम देखिए, इम्पेनिटेंट, जो इम्पेनिटेंट मतलब पेनिटेंट का उल्टा उल्टा हो गया, इम्पेनिटेंट। इनडिफरेंट, उसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा, और अनरिपेंटेंट, तो ये आपके हो गए इसके एंटोनिम। एग्जाम्पल सेंटेंस देखिए, the contrite player spoke publicly yesterday and apologised to his partner Carly Matthew.
तो ये है इसका एग्जाम्पल सेंटेंस और ये है देखिए इसके पिक्चर्स से आपको याद होगा ये एक कॉन्ट्राइट व्यक्ति है। The sacrifice of God are a broken spirit, a broken and a contrite heart, टूटा हुआ दिल, कॉन्ट्राइट हार्ट। देखिए इस डॉग की पिक्चर देखिए किस तरह से इसको अपनी गलती पर पश्चाताप हो रहा है। तो इसलिए कॉन्ट्राइट का मतलब होगा आपका रिपेंटेंट या रिग्रेटफुल, बहुत IMPORTANT WORD है। हाई फ्रिक्वेंसी वर्ड नंबर 11 देखिए, कंडोन। कंडोन का मतलब है, देखिए डन इसमें एक वर्ड लगा हुआ है, डन का मतलब है कि जैसे हम बोलते हैं कि अब हुआ सो हुआ, कोई काम हो गया, चलो ठीक है हो गया तो हो गया, अब कोई बात नहीं, मतलब उसको हम एक्सपेक्ट, एक्सेप्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो इस तरह से इसको आप डन के साथ जोड़ लीजिए, ठीक है। जैसे हम नॉर्मली ये बोलते हैं चलो अब हो गई तो हो गई गलती, आइंदा ऐसी गलती मत करना। तो इसलिए डन का मतलब है कि उस चीज़ को एक्सेप्ट कर देना, उस चीज़ को ओवरलुक कर देना, उस चीज़ को नज़र नज़रअंदाज कर देना, फॉरगिव कर देना, माफ़ कर देना, ठीक है। इग्नोर, कंडोन का मतलब इग्नोर भी है, पार्डन, कंडोन और पार्डन। रेमिट, ये नॉर्मली फीस के लिए इस्तेमाल होता है, फीस को माफ़ कर देते हैं उसको बोलते हैं रेमिट। कुछ देखिए मैंने फ्रेजल वर्ब लिए हैं, लैप अप, लैप का मतलब होता है गोदी, किसी को गोदी में बिठालना, पुचकारना, माफ़ कर देना उसको, तो उसको हम बोलेंगे लैप अप। पास ओवर, ठीक है चलो जाने दो कोई बात नहीं, इग्नोर कर दिया, पास ओवर। अब देखिए कितने सारे मैंने इसमें फ्रेजल वर्ब्स और इडियोमेटिक एक्सप्रेशंस लिए हैं। मेक अलाउंसेस फॉर, यानी किसी को माफ़ कर देना, make allowances for, accept behaviour that is considered, that is considered morally wrong और ऑफेंसिव। डिलिबरेटली इग्नोर, जानबूझकर उसको छोड़ देना, इग्नोर कर देना। Not take into consideration, disregard, उसको मानना नहीं, डिसरिगार्ड कर देना। टेक नो नोटिस ऑफ, ये सारे इसी से मिलते जुलते वर्ड हैं। Take no account of, make allowances for, ऊपर भी दे दिया है ये मैंने। लेट पास, ठीक है। और एक ये हो जाएगा इसमें turn a blind, turn a blind eye to, देखते हुए भी अनदेखा कर देना। Turn a blind eye to, wink at, wink पलक झपकाने को हम बोलते हैं, हमने पलक झपका के बोल दिया ठीक है ठीक है चलो कोई बात नहीं कोई बात नहीं, तो उसको हम बोलते हैं विंक एट, ब्लिंक एट, ठीक है। कनाइव एट, कनाइव बहुत IMPORTANT WORD है ये, कनाइव, इसके साथ इनके सबके साथ एट आएगा, connive at, blink at, wink at, ये सारे इग्नोर कर देना मतलब। और एंटोनिम का मतलब क्या है, फॉरबिड। फॉरबिड का मतलब क्या है, रोकना, इग्नोर नहीं करना, उसको रोकना कि ये काम मत करो गलत है। कंडेम, क्रिटिसाइज करना, सेंसर या वीटो। अब आप देखिए इसका example sentence, the college can not condone any behaviour that involves illicit drugs. बिल्कुल सही है कि कॉलेज किसी भी इलिसिट ड्रग्स को इग्नोर नहीं कर सकता, ये चीज़ बिल्कुल सही है। तो कंडोन का मतलब है इग्नोर करना यानी ओवरलुक करना।
नेक्स्ट वर्ड देखिए, हाई फ्रिक्वेंसी वर्ड 12, डिस्पोमैनियक। ये वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में कई बार आ चुका है, इसलिए मैंने लिया है डिस्पोमैनियक, जिसको शराब पीने की, वाइन पीने की बहुत आदत है और उस आदत को वो छोड़ नहीं सकता, उसको हम बोलते हैं डिस्पोमैनियक। डिस्पो का मतलब है, यहाँ पर इसका एक्सप्लेनेशन दिया है, ये ग्रीक है, डिस्पो थर्स्ट, और मैनिया मतलब मैडनेस। तो डिस्पोमैनियक का मतलब है, a dispomaniac is a drunkard और alcoholic, someone who drinks alcohol to excess. Since dispomania is a word for alcoholism, it makes sense. तो ये डिस्पोमैनियक का मतलब है। देखिए फोटो से आपको एकदम से ये याद रहेगा कि ये देखिए ये लड़की बैठी हुई है और ये शराब की आदत को छोड़ नहीं सकती, मतलब शराब पी कर देखिए कैसी हालत हो गई है। ये एक मंकी देखिए बोतल से पी रहा है अपना। तो एग्जाम्पल सेंटेंस में बता रहा हूँ यहाँ पर आपको। He is terribly sick and undergoing a treatment in a hospital. The doctors have diagnosed him as a dispomaniac. तो डिस्पोमैनियक मतलब जो शराब पीने का जिसको आदत है, जिसको नशा है, उसको छोड़ नहीं सकता वो, और वो एक बीमारी की तरह एडिक्शन, एडिक्ट हो चुका है वो, तो उसको हम बोलेंगे डिस्पोमैनियक। नेक्स्ट वर्ड देखिए, हाई फ्रिक्वेंसी वर्ड 13, एब्स्ट्रूज। एब्स्ट्रूज इसको याद कैसे रखेंगे? एप्स, इसको दो भागों में तोड़ लीजिए। एप्स मतलब एब्सोल्यूट और ट्रूज मतलब ये, ये यूज आ रहा है जिसको आप कंफ्यूज से जोड़िए, मतलब जो एब्सोल्युटली कंफ्यूज है, कंफ्यूजिंग है, उसको हम बोलेंगे एब्स्ट्रूज। ठीक है, तो डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड, एम्बिगुअस मतलब जो कंफ्यूजिंग है, एम्बिगुअस बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। कॉम्प्लेक्स, परप्लेक्सिंग, जैसे एक पहेली होती है वो एब्स्ट्रूज होती है। Difficult to understand and abstruse philosophical inquiry, ये एक नया वर्ड आया है रिकॉन्डाइट। रिकॉन्डाइट का मतलब ही है एब्स्ट्रूज, रिकॉन्डाइट, रिकॉन्डाइट मीन्स एब्स्ट्रूज। ठीक है, रेयर फाइट, रेयर फाइट जो बहुत कम होता है, मतलब इतनी कठिन चीज़ें बहुत कम होती हैं, तो उसको हम इस, इस तरह से जोड़ सकते हैं। रेयर फाइट मतलब एब्स्ट्रूज, बहुत डिफिकल्ट है। एनिग्मेटिक, एनिग्मा हम पहेली को बोलते हैं, तो एनिग्मेटिक मतलब वो पहेली जैसा है जिसको समझना बहुत कठिन है। और ईसोटेरिक, ईसोटेरिक का सो ले लीजिए, ईसोटेरिक में से सो ले लीजिए और सो को जोड़ दिए डिफिकल्ट के साथ, सो डिफिकल्ट। तो ईसोटेरिक का मतलब हुआ सो डिफिकल्ट। ठीक है, हाईब्रो, हाईब्रो जिसको देख के अपन अपनी जो भौएं होती है उसको ऊपर चढ़ा लेते हैं, बहुत डिफिकल्ट, जैसे चित्र में देखिए बहुत डिफिकल्ट लग रहा है उसको समझना। एक, एक बंदा है जो किसी चीज़ को समझने की कोशिश कर रहा है और उसको बहुत डिफिकल्ट लग रहा है, कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है, परप्लेक्सिंग लग रहा है। तो एब्स्ट्रूज, एब्स्ट्रूज मतलब एब्सोल्युटली कंफ्यूजिंग, यानी परप्लेक्स, यानी डिफिकल्ट। ठीक है, और जो डिफिकल्ट नहीं है वो कैसा होगा? सिंपल होगा, क्लियर होगा, कॉन्क्रीट मतलब साफ दिखाई दे रहा है, प्लेन होगा, ऑब्वियस होगा, या लूसिड। लूसिड का तो मतलब ये है कि simple to understand, lucid, lucid explanation होता है।
देखिए इसका example sentence, the discoveries were abstruse but he was seen by his peers as a rising star. तो इस तरह से ये आपका एब्स्ट्रूज, एब्सोल्युटली कंफ्यूजिंग, एब्स्ट्रूज मतलब एब्सोल्युटली कंफ्यूजिंग। अब देखिए इसी से मिलता जुलता वर्ड है ऑब्ट्रूसिव। ऑब्ट्रूसिव, और इसको आप याद कैसे रखेंगे, ऑब्ट्रूसिव का जो ओ है इसको आप प्रोमिनेंट के ओ से जोड़ लीजिए, प्रोमिनेंट और नोटिसेबल के ओ से जोड़ लीजिए। तो ऑब्ट्रूसिव का मतलब हो गया प्रोमिनेंट या नोटिसेबल, जो साफ साफ दूर से दिखाई दे रहा है उसको हम बोलेंगे ऑब्ट्रूसिव, ऑब्ट्रूसिव। ठीक है, ये एब्ट्रूस से अलग है। कॉन्स्पिकुअस एकदम साफ दूर से ही दिखाई दे रहा है, देखिए ये चश्मे का फोटो है, दूर से एकदम सारा चश्मा ही चश्मा दिखाई दे रहा है। फ्लैशी या गैरिस, ये इसके लिए वर्ड है। इनकॉन्स्पिकुअस जो दिखाई नहीं दे रहा, मॉडेस्ट और शाय, ये भी थोड़े से मिलते जुलते वर्ड हैं, लेकिन सही होगा इसका inconspicuous. He was an unobtrusive football player. Unobtrusive था, प्रोमिनेंट नहीं था, अनऑब्ट्रूसिव था वो। तो ऑब्ट्रूसिव का मतलब होता है प्रोमिनेंट या नोटिसेबल, और एब्स्ट्रूस, एब्स्ट्रूस का मतलब है एब्सोल्युटली कंफ्यूज यानी डिफिकल्ट। तो इस तरह से ये एग्जाम, एग्जाम्पल सेंटेंस के थ्रू और पिक्चर के थ्रू ये वर्ड आपको हमेशा के लिए याद हो जाएंगे। नेक्स्ट देखिए हाई फ्रिक्वेंसी वर्ड 15 देखिए, कॉन्स्ट्रू। कॉन्स्ट्रू का मतलब है इंटरप्रेट, किसी चीज का मतलब कैसे निकालते हैं हम, डिड्यूस यानी निष्कर्ष निकालना, इन्फर यानी निष्कर्ष निकालना, एक्सपाउंड आप कैसे एक्सप्लेन करते हैं उसको, एक्सप्लिकेट, ठीक है, रेंडर, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है रेंडर, और रेंडर के इक्विवेलेंट वर्ड मैंने यहाँ पर दिए हैं। रेंडर का मतलब है डिलीवर करना, बनाना, देना या किसी चीज़ में चेंज कर देना। जैसे वीडियो बनाते हैं तो कई सॉफ्टवेयर में ये वर्ड आता है रेंडर वीडियो, मतलब वीडियो को उसमें किसी फाइल को वीडियो में चेंज कर देना। डिसाइफर, उसका मतलब निकालना, पार्स, स्पेल आउट एक्सप्लेन करना, इल्यूसीडेट समझाना। तो ये कितने सारे वर्ड हैं, ये सारे synonyms हैं, और एंटोनिम होगा इसका मिसअंडरस्टैंड या confuse. It is just that many of them construe the concept differently, मतलब इसका मतलब ये है कि ये एक अलग बात है कि कुछ लोग इस कॉन्सेप्ट को थोड़ा अलग तरीके से सम, समझाते हैं या समझने की कोशिश करते हैं। कॉन्स्ट्रू का मैंने पिक्चर भी दिया हुआ है, इसको भी आप देख सकते हैं। डेफिनेशन में दिया हुआ है to analyse, to explain, to interpret और टू अंडरस्टैंड, कॉन्स्ट्रू। नेक्स्ट वर्ड देखिए एम्बीवेलेंट। एम्बीवेलेंट का मतलब है, जो एम्बी का मतलब है जो दोनों तरफ है, ऐसे ही एम्बीगुअस का मतलब है कंफ्यूजिंग। तो कंफ्यूजिंग वो क्यों? क्योंकि उसके दो मतलब निकल रहे हैं, इसलिए एम्बीगुअस का मतलब हुआ कंफ्यूजिंग या अनक्लियर। उसी तरह से एम्बीवेलेंट का मतलब है अनश्योर, जो एक तरफ बोल रहा है यस, दूसरी तरफ बोल रहा है नो, तीसरा बोल रहा है मे बी। ये फोटो दिए हुए हैं। तो एम्बीवेलेंट का मतलब अनश्योर, अनसर्टेन, स्केप्टिकल, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है स्केप्टिकल।
स्केप्टिकल इसका मतलब होता है डाउटफुल, सस्पिशियस। इसके एंटोनिम क्या होंगे? श्योर, कॉन्फिडेंट और सर्टेन। ठीक है, यदि आप स्केप्टिकल नहीं हैं तो आप श्योर हैं या कॉन्फिडेंट हैं। और एम्बीवेलेंट, एम्बीवेलेंट मतलब जो यस और नो, कंफ्यूज है मतलब जो। तो his response regarding his friend's performance in the job was ambivalent, unsure या doubtful. Most of us have an ambivalent attitude toward technology. हमारा बहुत सारे लोगों का टेक्नोलॉजी की तरफ एम्बीवेलेंट एटीट्यूड होता है। एम्बीवेलेंट का मतलब है वो लाइक भी करते हैं उसको और डिसलाइक भी करते हैं। कुछ रीजंस के लिए लाइक करते हैं, कुछ रीजंस के लिए उसको डिसलाइक करते हैं। तो ये है एम्बीवेलेंट का मतलब। नेक्स्ट वर्ड देखिए, नेपोटिज्म। नेपोटिज्म को आप सीधा जोड़िए नेफ्यू के साथ। इस नेपोटिज्म में ने को हम जोड़ेंगे या नेपो को हम जोड़ेंगे नेफ्यू। नेफ्यू होता है भतीजा। तो नेपोटिज्म का मतलब है भाई भतीजा बात। मतलब यदि किसी के अंकल कमिश्नर हैं या मिनिस्टर हैं या आईएएस ऑफिसर हैं तो अपने भतीजे को वो नौकरी पर लगवा देता है, भले ही भतीजे की कोई क्वालिफिकेशन ना हो। तो उसको हम बोलते हैं भेदभाव या भाई भतीजा भाव। ठीक है, पार्शियलिटी मतलब भेदभाव, फेवरेटिज्म फेवर कर दिया, बायस पक्षपात, बायस का सही HINDI है पक्षपात, डिस्क्रिमिनेशन यानी भेदभाव। एंटोनिम क्या होंगे? ऑब्जेक्टिव, मतलब जो भेदभाव नहीं कर रहा है, जो बिल्कुल निष्पक्ष है उसको हम बोलेंगे ऑब्जेक्टिव। इम्पार्शियल जो पार्शियलिटी नहीं कर रहा, अनबायस जो बायस नहीं है। तो इस तरह से ये भी बहुत IMPORTANT WORD है नेपोटिज्म। और इसके लिए एक वर्ड हो सकता है नाउन नेपोटिस्ट, जो भेदभाव करता है उसको हम बोलेंगे नेपोटिस्ट, और उसका जो उल्टा होगा वो होगा anti nepotist. The practice among those with power और influence of favouring relative और friends specially by giving them jobs. ठीक है, तो इस तरह से ये इसके एग्जाम्पल सेंटेंस है, ये इसके एग्जाम्पल सेंटेंस देख लीजिए। His years in office were marked by corruption and nepotism, मतलब उसने नेफ्यूज को बहुत बढ़ावा दिया, भाई भतीजे बात को बहुत बढ़ावा दिया। She was accused of nepotism when she made her nephew an officer of the firm. इस तरह से ये नेपोटिज्म इस्तेमाल होता है। देखिए पिक्चर से आपको पूरी तरह से पिक्चर क्लियर हो जाएगी। Nepotism it's all about relatives. That is my nephew Skippy, it is your new boss. एक मालिक अपने बच्चे, अपने भतीजे को बॉस बना रहा है, एक मैनेजर का, एक क्वालिफाइड मैनेजर का। और ये ऊपर एक पिक्चर दी हुई है, इसको देखिए, इसमें उसको फेवर किया जा रहा है। तो ये भी बहुत IMPORTANT WORD है नेपोटिज्म। नेक्स्ट वर्ड देखिए रिडंडेंट। रिडंडेंट का मतलब क्या है? रिडंडेंट का मतलब है नीडलेस। सपोज आपसे एक ऐसे लिखने को बोला जा रहा है एग्जाम में और दो पेज का ऐसे लिखने को बोला जा रहा है और आपने छह पेज का ऐसे लिख दिया, तो जो आपने जो चार पेज लिखे हैं वो एक्स्ट्रा है या नीडलेस है, उनकी जरूरत नहीं है। तो रिडंडेंट का मतलब है नीडलेस। देखिए इसमें एक वर्ड आया है डन। डन का मतलब है कि कोई चीज़ डन हो चुकी है, अब उसमें आप ज़्यादा चीज़ें एक्स्ट्रा मत डालिए, नहीं तो वो एक्स्ट्रा मानी जाएंगी। तो इसलिए डन वो पहले ही हो चुका है। रिडंडेंट का मतलब है कि वो पहले ही डन हो चुका है, तो इसलिए अगर उसमें कुछ एक्स्ट्रा आप जोड़ेंगे तो वो होगा आपका नीडलेस। सुपरफ्लुअस, पहले ही वो एक गिलास भर चुका है, उसमें आप एक्स्ट्रा पानी डालेंगे तो वो फ्लो ऊपर हो जाएगा, तो उसको हम बोलेंगे सुपरफ्लुअस यानी नीडलेस, नीडलेस।
आउटमोडेड, ठीक है, अननेसेसरी, आउटडेटेड भी होता है ये, इसका एक मतलब आउटडेटेड भी होता है, आउटडेटेड। ऑब्सोलीट का मतलब भी आउटडेटेड है। अनकॉल्ड फॉर जिसकी ज़रूरत नहीं है, अनकॉल्ड फॉर जिसकी ज़रूरत नहीं है, अनएसेंशियल। ये <clears throat> नौकरी में, जॉब्स में भी इस्तेमाल होता है। कुछ लोगों को नौकरी से निकाल दिया जाता है क्योंकि उन लोगों की जॉब में ज़रूरत नहीं रहती, तो उसके लिए भी ये रिडंडेंट वर्ड बहुत इस्तेमाल होता है। रिडंडेंट कर दिया मतलब उनको। Don't fill the article with redundant details, मतलब इस आर्टिकल में फालतू की नीडलेस जानकारियां मत डालिए, टू द पॉइंट रखिए इसको। देखिए, eight permanent staff were made redundant, मतलब उनको नौकरी से निकाल दिया गया। और नौकरी से हटाने को हम बोलते हैं सैक, डिसमिस, लेड ऑफ, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है ये लेड ऑफ। नौकरी से किसी की छटनी करते हैं, हटाते हैं, उसको हम बोलते हैं लेड ऑफ, ठीक है। और डिस्चार्ज, चार्ज को ले लिया गया, उसको डिस्चार्ज कर दिया गया। तो इस तरह से रिडंडेंट का मतलब है एक्स्ट्रा, नीडलेस, फालतू। देखिए यहाँ पर एक पिक्चर दी हुई है, notice, thank you for notice, noticing this new notice, your noticing it has been noted and it will be reported to the authorities. कितनी बार नोटिस को एक्स्ट्रा यूज किया गया है, एक वर्ड से जहां पर काम चल सकता है वहां पर दस बारह वर्ड दे दिए गए हैं। तो इस तरह से ये पूरा का पूरा नोटिस आपका रिडंडेंट बना दिया गया है, इस पूरे नोटिस को रिडंडेंट बना दिया गया है। कट इट आउट मतलब जो एक्स्ट्रा है उसको हटाओ। तो इस तरह से हाई फ्रिक्वेंसी वर्ड नाइनटीन देखिए, रिलक्टेंट। रिलक्टेंट, रिलक्टेंट का मतलब होता है अनविलिंग। देखिए कि काम करने में अनिच्छुक। देखिए इसको आप लक से जोड़िए, रिलक्टेंट, जिसका लक पहले से ही काम कर रहा है, ऑलरेडी ही काम कर रहा है, वो खुद काम करना क्यों चाहेगा। तो रिलक्टेंट व्यक्ति ऐसे व्यक्ति को बोलते हैं जो अनविलिंग है, जो काम करना नहीं चाह रहा, ठीक है। अनइंथुजियास्टिक, डिसइंक्लाइंड, इंक्लाइंड का मतलब होता है रुचि, किसी चीज में रुचि होने को बोलते हैं इंक्लाइंड, तो डिसइंक्लाइंड है वो। एवर्स का मतलब होता है डिसलाइक, अपोज्ड का मतलब होता है उसके विरोध में, हेजिटेंट संकालु और इनडिस्पोज्ड। तो ये सारे वर्ड हुए आपके रिलक्टेंट। रिलक्टेंट का मतलब होता है अनविलिंग, अनिच्छुक, काम करने का अनिच्छुक, ठीक है। एंटोनिम हो जाएंगे इसके कीन, बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड है वो काम करने में, ईगर, इंथुजियास्टिक, आर्डेंट, ये सारे हो गए आपके इसके। एग्जाम्पल सेंटेंस देखिए, He want to work in a bank, that is why he is reluctant to join any school as a teacher. चलिए नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। नेक्स्ट वर्ड है आपका पेरूज। देखिए ये पेरूज है, ये परसू नहीं है, पेरूज है। पेरूज का मतलब होता है किसी चीज को ध्यान से पढ़ना, रीड केयरफुली। एग्जाम्पल सेंटेंस देखिए इसके, My I A S friend has spent countless hours in libraries perusing art history books and catalogues. तो पेरूज का मतलब है किसी चीज को ध्यान से पढ़ना। अब देखिए यहाँ पर मैंने रिवीजन दिया हुआ है, इस रिवीजन को आपको सॉल्व करना है और मुझे कमेंट में लिख के बताना है इनके सारे के आंसर। जैसे रिडंडेंट है तो रिडंडेंट का मतलब क्या हो सकता है, नीडलेस हो सकता है, ठीक है। पेरोकियल, पेरोकियल का मतलब नैरो माइंडेड, या जैसे जैसे ये है पेरोकियल, तो पेरोकियल इसका आंसर हो जाएगा आपका एफ, मतलब सेकंड का आंसर हो जाएगा एफ।
तो इस तरह से आपको ये मुझे लिख के भेजना है, सारे मैंने यहाँ पर दिए हुए हैं। जैसे डिसाइफर है तो डिसाइफर का आंसर क्या होगा? डिसाइफर का आंसर होगा ये इंटरप्रिट, ठीक है। इस तरह से आपको ये पेरूज, कुछ मैं बता देता हूँ आपको, पेरूज का मतलब हो जाएगा आपका रीड, मतलब फाइव का आंसर होगा बी। तो इस तरह से आपको ये रिवीजन करना है synonyms का और antonyms का, और मुझे कमेंट में लिख के इसका इसका जवाब आपको भेजना है। सुपरफ्लुअस का क्या हो जाएगा? सुपरफ्लुअस, सुपरफ्लुअस का मतलब नीडलेस होता है, तो एंटोनिम क्या होगा? एंटोनिम हो जाएगा इसका एसेंशियल, ठीक है। तो इस तरह से इसका आंसर क्या होगा? सिक्स का आंसर होगा आपका ई। तो इस तरह से आपको इनके रिवीजन करना है और इसके आंसर्स मुझे लिख के आपको भेजना है ताकि आपको अच्छी तरह से ये वर्ड पूरे याद हो जाएं। तो अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगा है दोस्तों तो ज़रूर इसको शेयर करिए, ज़रूर लाइक करिए, और यदि आप फर्स्ट टाइमर हैं इस चैनल पर तो ज़रूर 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 इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मैं इस चैनल पर, और आप अच्छे से तैयारी करिए, मैं आपको गाइड करूंगा और आपको जो भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं आपको ज़रूर उसमें सफलता मिलेगी। So thank you very much for watching this video and I wish you all the best for your bright future. Thank you.